हाई फ्रैंब साज हम लोग जाज़े वाले हरे वांदीर तो आपको हम लोग बताएंगे हम लोग किदर किदर जा रहे हम लोग बताएंगे फीडियो के बाद हम लोग जाएंगे और भी जगह गुमने तो आपको बताएंगे आप हम लोग साथ देखते रहिए हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप सब I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे तो आज हम निकले हैं बाहर नियू यूर सेलिप्रेट करने जहां हम जा रहे हैं हरे रामा हरे कृष्णा एंड सिद्धी विनायक तो अल्मूस हम लोग मेट्रो ले लिया मेट्रो से हम अंधेरी आ चुके हैं और अंधेरी के बाद से हरे रामा हरे कृष्णा जाने के लिए हमने ले लिया है बस जो कि हम बस में बैठ चुके हैं और हरे रामा अंदेरी से हरे रामा हरे कृष्ण जाने के लिए सिर्फ पांच रुपय बस का लगता है तो हम बस में फाइनली बैठ चुके हैं आईए हमारे साथ चलिए नए साल में भगवान जी का दर्शन करने ये हम पहुजवे हरे रामा हरे कि लिए पांच रुपयों जाने हाँ पांच रुपयों जाने हम लोग मंदीर के अंदर आज चुके हैं और यहां पर देखें आप देख सकते हैं कितना अच्छा भजन किरतन हो रहा है भजन किरतन सुनते ही ना मन में जैसे एक शांति और सुकून मिल जाता है यहां पर हमारी दोनों बच्चे यान्शियू और अयान दोनों कितने मजे से मस्ती करते हैं और अभी थोड़ी देर में अभी भजन किरतन हो रहा है यह है दुपहर का आर्थी अब धीरे से धीरे धीरे कपाल खुलने वाला है कर दो दो जात खुलने दो जाता है अब कर दो जब को जाम गुप मैंने लूगर बाहन होुग ज की अचू जलाग होग होुग जट की लोगर का लिए कर दो कर दो जब के थाट सबस्क्राइब जे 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 खरी रामा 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 खरी रा या सब्स्क्राथ। आत्रोरर आग मारत के बादे सारी या न शना मोटन कर में ले नदिया हुई बोलू ना बोलू ना यहाँ पर आपने देखा मतलब भगवान जी का दर्शन हुआ कपाल खुला हमने दर्शन किया आरती हुआ और फिर बाद में दर्वाजा बंद हो गया अब इसके वज़ चार बुज़े उपन होगा अब हम लोग यहाँ आए दर्शन करने के बाद यह लाइन में भोजन प्रशाद लेने इसके प्रशाद करने के बाद हम पहुँच गए वहाँ से नियर बाइ पांच नूट की दूरी पर जुहू बीच है तो हम आ चुके हैं पूरी कामदी के साथ जुहू बीच फुल अन्वस्ती और इंजॉय करने के लिए अगर आप हरे रामा हरे कृष्णा जाते हैं वहाँ से वाकिंग डिस्टिंस पर पांच नूट पर ही जुहू बीच आ जाता अपना तो हम वहाँ से बस आ गया है जुहू बीच और आप देख सकते हो आयू डुगू कितना मसी कर रही है वह दोनों बीच पे जाके तो कोई भी बच्चा हो या बड़ा इंजॉय करने लगता है तो यह हमारे नए साल का पहला दिन था जो कि हमने बहुत इंजॉय किया भगवान का दर्शन किया भगवान की आरती की और थोड़ा सा इंजॉयमेंट भी किया जू बीच पे जाके यह हम जैसे नॉर्मल मिडिल क्लास लोगों की छोटी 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 खुशय चोटा छोटा सेलिब्रेशन हम कोई बड़े बड़े पार्टी वगरा और्गुनाइस करने का हमारे अंदर कपासिटी नहीं है बस छोटे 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 चीज़ों में छोट बड़ी बड़ी खुशय हम ढून लेते हैं इन समुद्र के नहर लहरों को नहीं है अब हम यहां से निकलेंगे सिधी विनायक जो कि अब देखे हम पहुँच गया है सिधी विनायक जहां भी बहुत थी अच्छे से डेकोरेशन किया हुआ था नए साल का लेकिन सिधी विनायक में रश बहुत बहुत ही ज़्यादा था इतना ज़्यादा रश कि आप इमार्जन नहीं कर सकते हो लेकिन फिर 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 यहां हो चुका है हमारा सिधी विनायका भी दर्शन खतम आप यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज दो लाइक शेर और सब्सक्राइब मैं यूट्यूब चैनल बाई